नमस्कार फ्रेंड्स, आप सभी का एक बार फिर से एजुकेशनल चैनल में स्वागत है। और आज की वीडियो में हम आपके साथ डिस्कस कर रहे हैं एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक के ऊपर, जो कि आपके यूजीसी नेट पेपर वन के पीपुल डेवलपमेंट एंड इन्वायरमेंट के पार्ट के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट रहेगा, क्योंकि ये आपके सिलेबस का टॉपिक है जो है आपका MILLENNIUM DEVELOPMENT GOAL, जिसको हम MDGs के नाम जानते हैं, और साथ ही साथ एक और है सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल SDGs। ठीक है, तो ये दो गोल्स आपके सिलेबस में रखे गए हैं। तो आज की वीडियो में MDGs पे हम डिस्कस करेंगे और आगे आने वाले वीडियो में हम SDGs पे अच्छे तरीके से डिस्कस करेंगे आपके साथ। तो चलिए टॉपिक पे चलते हैं। तो देखिए MDGs है क्या, क्यों ये आया। तो देखिए अगर देखा जाए तो वर्ल्ड जो है वो काफ़ी तेज़ी से आगे बढ़ रहा था जब ये आपका MDGs आया, उस समय की बात है। विकास के तरफ हर कंट्री होड़ में आगे बढ़ रहे थे, हर नियम कानून को तोड़ते हुए उनको ज़्यादा से ज़्यादा, ठीक है, डेवलप होना था अदर कंट्री से, जिसके कारण क्या था कि वो हमारे जो नेचर है उसको प्रभावित करने लगे और वो भी निगेटिव रूप से, नकारात्मक रूप से, रूप से हमारे पर्यावरण को प्रभावित करने लगे। साथ ही साथ ह्यूमंस को भी कहीं ना कहीं इसमें देखा जाए तो प्रभाव होने लगा और ह्यूमन भी इसमें देखें तो इस विकास के जद में, ठीक है, कुछ ह्यूमंस जो भी हैं वो पीछे छूटने लगे और जिसके कारण देखा जाए तो इस समस्या को, ठीक है, लोगों ने महसूस किया और बहुत सारी कंट्री जो इकट्ठा होती हैं इस पर बात करने के लिए। तो देखिए इसका मूल उद्देश्य यह था कि अर्थ पर मौजूद प्राकृतिक जो संसाधन को उतना ही प्रयोग किया जाए जिससे कि देशों की, ठीक है, जितने भी देश हैं उनकी आवश्यकता और उसमें उपस्थित जो ह्यूमन है यानी मानव है उनकी आवश्यकताओं की पूर्ति हो जाए, ना कि इतना उपयोग किया जाए कि धरती पर, ठीक है, मानव के लालची नज़र के कारण यहाँ पे बहुत सारा निगेटिव इफेक्ट पड़े और जिससे कहीं ना कहीं इस धरती के विनाश का प्रक्रिया शुरू हो जाए। क्योंकि देखा जाए तो बड़े देश, हमने कहा कि वो लोग विकास के होड़ में अंधे हो चुके थे और बहुत तेज़ी से डेवलप करना चाहते थे, जिसके चक्कर में वो किसी रूल को फॉलो फॉलो नहीं करते थे। पेड़ हुआ उसको बहुत ज़्यादा ज़्यादा कटाई, ठीक है, खनन पे बहुत ज़्यादा प्रेशर, ठीक है, चाहे माइंस हुआ, चाहे कोल्स हुआ और चाहे आपके पेट्रोलियम हुआ, जितने भी चीज़ें थी बहुत तेज़ी से ये डेवलप कंट्री जो थी वो इसका उपयोग करने लगी, और साथ ही साथ दो डेवलपिंग कंट्रीज थी वो भी डेवलप बनने के चक्कर में इन सभी पे प्रेशर निगेटिव बहुत ज़्यादा डालने लगी। और ये देखा जाए ये रिसोर्सेज जो है ये लिमिटेड मात्रा में है, ठीक है, और बहुत तेज़ी से अगर इसका खपत किया जाएगा तो अगली पीढ़ी के लिए हम कुछ नहीं छोड़ के जाएंगे। इस चक्कर में देखा जाए तो आपके MDGs के कुछ टारगेट रखे गए, कुछ गोल्स रखे गए, कुछ इंडिकेटर्स रखे गए जिसको अचीव करते हुए इन समस्याओं को हटाया जाए। इसके लिए क्या हुआ जो है कि अमेरिका के, अमेरिका में आपके जो 8 सितंबर, अमेरिका में 8 सितंबर 2000 में कई देशों के लोग क्या होते हैं, इकट्ठा होते हैं, उनके मंत्रिमंडल इकट्ठा होते हैं, जमावड़ा लगता है और न्यूयॉर्क के, ठीक है, यूनाइटेड नेशन में या जो, अ, आपका, अ, हेडक्वार्टर है न्यूयॉर्क में, वहाँ पे ये लोग इकट्ठा होते हैं और वहाँ पे सोच विचार और विमर्श होता है। और जो वो इकट्ठा होते हैं, ठीक है, वो जो समिट होती है उसका नाम रखा जाता है आपका गोल इन मिलेनियम समिट, ठीक है, जो वहाँ पे समिट होती है उसका नाम ये रखते हैं गोल इन मिलेनियम समिट। और ये कहाँ होता है? न्यूयॉर्क में, यूनाइटेड नेशन के जो आपके हेडक्वार्टर हैं उसमें होता है। और बाद में क्या निकल के आता है, विचार विमर्श के बाद चीज़ें जो निकल के आती हैं उसमें कहा जाता है कि पृथ्वी पर जो प्रभाव पड़ रहे हैं, अतिरिक्त बोझ जो पड़ रहा है, जो नकारात्मक प्रभाव पड़ रहा है, उसको कम किया जाएगा या उसको रोका जाएगा। साथ ही जो मानव है उनके कल्याण को भी इसमें रखा जाएगा, ना ही सिर्फ और सिर्फ नेचर के बारे में, क्योंकि अगर देखा जाए नेचर के अंतर्गत अगर देखा जाए तो ह्यूमन भी एक देखा जाए तो एक कहा जाए तो ये भी एक स्पीसीज के रूप में भी ये जाने जाएंगे। तो इसको भी इसमें रखा गया कि इनको भी इसमें जगह दिया जाए और इनके बारे में भी सोचा जाए। तो इस विचार विमर्श का जो रिजल्ट निकलता है, ठीक है, जो कंट्री बैठती हैं, विचार विमर्श होता है, उसके फाइनल रिजल्ट का परिणाम जो निकलता है वही आता है आपका MDGs, यानी कि MILLENNIUM DEVELOPMENT GOAL. और MDGs में कुछ टारगेट रखा गया था जिसको अचीव करने के लिए, ठीक है, अचीव करना और लोगों और प्रकृति के बारे में सहमति, सहमति के साथ, ठीक है, सामंजस्य के साथ एक साथ काम करना इनके लक्ष्यों में शामिल हुआ। क्योंकि जनसंख्या तेज़ी से बढ़ रही थी और प्राकृतिक जो आपके रिसोर्सेस हैं, नेचुरल रिसोर्सेस हैं, उनकी, अ, देखा जाए तो मात्रा, ठीक है, जो है ना, वो तेज़ी से क्या हो रहा था, कम हो रहा था।
या आज भी कम हो रहा है। तो इसके बैलेंस बनाने के लिए यहाँ पे MDGs के लक्ष्य और कहें तो जो टारगेट हैं वो रखे गए, गोल्स रखे गए, इंडिकेटर रखे गए, जिसके कारण कि ऐसा बैलेंस बनाया जाए कि उपयोग भी किया जाए और पृथ्वी पे नकारात्मक प्रभाव भी ना पड़े, हमारे प्रकृति को नुकसान भी ना हो और हमारा जीवन यापन सही से हो जाए। इसके लिए क्या किया गया, कुछ इंडिकेटर्स रखे गए और कितने इंडिकेटर्स रखे गए, 60 इंडिकेटर्स रखे गए, 21 टारगेट रखे गए एंड जो गोल का एरिया था वो 8 एरिया यानी 8 जो क्षेत्र हैं उसको इसमें सम्मिलित किया गया। और जब यहाँ पे लोग इकट्ठा होते हैं कंट्रीज़ के, तो यहाँ पे 190 प्लस यूनाइटेड स्टेट के जो मेंबर कंट्रीज़ हैं वो इकट्ठा होती हैं, साथ ही साथ 22 प्लस जो इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन है वो लोग इस पर सहमति जताते हैं और वो कहते हैं कि हाँ इन चीज़ों पे हम काम करेंगे और सभी मिलकर जब काम करेंगे तो इन टारगेट को अचीव किया जा सकता है, क्योंकि ये अर्थ की बात है ना ही एक किसी कंट्री की। तो इसको आपको याद रखना है कि इसमें 8 goal, 28 indicators and twenty one target and 60 indicator. Okay, थोड़ा सा क्लियर हो जाइएगा, थोड़ा सा क्लियर हो जाइएगा। हम कहीं पे अगर थोड़ा सा फिसले तो आप लोग थोड़ा सा क्लियर हो जाइएगा, क्योंकि यहाँ पे कुछ चीज़ें हम इसीलिए लिख दिए हैं। और हम बात करें आगे तो जो आपके 8 गोल हैं, 21 टारगेट हैं एंड 60 इंडिकेटर है, यही आपका आगे चल के क्या होता है, ब्रॉड हो जाता है और वही आपका सस्टेनेबल DEVELOPMENT GOALS यानी एसडीजी गोल्स के नाम से जो जाना जाता है, क्योंकि इसका जो लक्ष्य था, ठीक है, इसका हासिल करने का लक्ष्य जो रखा गया था वो आपका 2000 से 2015, two thousand to twenty fif-, twenty fifteen, ठीक है। तो आपका ये लक्ष्य रखा गया, स्टार्टिंग जो था डेट था 2000 और 2015 इसका अंतिम डेट था। तो जब ये समय पूरा हो गया तो इसमें बहुत सारे और चीज़ों को भी सम्मिलित किया गया और इसी लक्ष्य को और ब्रॉड करके क्या किया गया, आगे बढ़ाया गया और इसका हुआ लक्ष्य 2015 से 2030 तक एसडीजी गोल्स को लाया गया, जिसमें और ज़्यादा एरिया को इसमें सम्मिलित किया गया और ज़्यादा टारगेट्स को इसमें सम्मिलित किया गया और इंडिकेटर्स को और ज़्यादा इसमें रखा गया। तो आपके जो एसडीजी गोल्स जो हैं, सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल है, उसका टारगेट ईयर है, फाइनल ईयर जो है वो 2030 है, 2030 है। और इसमें कितने टारगेट रखे गए तो याद रखिएगा इसमें जो टारगेट थे 8 goals, 21 target and 60 indicator, इसको बढ़ा के जो आपका एसडीजी है उसमें कर दिया गया कितना, उसमें 70 गोल कर दिया गया, 169 आपका टारगेट कर दिया गया एंड आपका 304 इंडिकेटर कर दिया गया, ठीक। तो इसमें ये ब्रॉड कर दिया गया। तो आज की वीडियो में हम एसडीजी पे बात नहीं कर रहे हैं, MDG पे बात कर रहे हैं, तो थोड़ा सा इस पे फोकस करते हैं।
तो ये बात हुई कुछ स्टार्टिंग की MDGs की, तो जिसमें निर्देशित किया गया कि हमको प्राकृतिक संसाधनों को ऐसे प्रयोग करना है ताकि हमारे आगे आने वाली पीढ़ियों को हम इनका उपयोग कहें या उपभोग करने लायक हम संसाधन यहाँ पे छोड़ सकें, ना ही कि ना कि हम ही पूरी संसाधनों का यहाँ पे उपयोग कर डालें, जो कि हम उपभोग के रूप में फिर यहाँ पे हर चीज़ों को ख़त्म कर देंगे और हमारे जाने के बाद यहाँ पे कुछ नहीं रहेगा और सिर्फ और सिर्फ यहाँ पे जो आएगा वो अभाव में जिएगा, प्रभाव में नहीं। तो एमडीजी के जो गोल्स हैं, मिलेनियम सस्टेनेबल आपका सॉरी मिलेनियम डेवलपमेंट जो गोल हैं, इसमें एट गोल्स हैं, यानी उद्देश्य रखे गए और इक्कीस आपके आ, कहें तो कार्य का एरिया निशान जो कहें रखा गया, जो निशान लगाया गया कि इक्कीस जो कार्य हैं जिसको हमें लेना है इसमें, और फिर सिक्सटी इंडिकेटर यानी कि जो इंडिकेटर रखा गया जिनके आधार पे कहें तो गणना किया जाए, काउंट करके आने वाले टारगेट को, जो ये टारगेट है, जो कार्य है, ठीक है, उसको अचीव किया जाएगा। तो ये चीज़ें आपकी हो गई। याद रखिएगा कि इसमें आपका मिलेनियम डेवलपमेंट गोल जो था, ठीक है, इसमें जब ये लाया गया था तो इसमें डेवलपिंग कंट्री को, विकासशील कंट्री को जोड़ा गया था, ना कि आपके डेवलपिंग कंट्री को, ठीक। तो यहाँ पे इनको इसमें रखा गया था और आगे आने वाले जो आपके और आपके सस्टेनेबल जो डेवलपमेंट गोल थे, एस डी जी था, उसमें डेवलपिंग कंट्री और आपके डेवलप कंट्री दोनों को सम्मिलित किया गया था। तो सबसे पहले इसका जो गोल था उस पर बात करते हैं, फर्स्ट गोल पे। तो इनका फर्स्ट गोल था eradicate extreme poverty and hunger, ठीक है, यानी इनके पहले जो गोल में रखा गया कि गरीबी और भुखमरी को खत्म करना, इसके लक्ष्य में पहला रखा गया, जिसमें रखा गया कि सभी व्यक्तियों के पास भोजन पहुंच पाए, गरीबी खत्म हो, जिससे कि उनका जीवन यापन सुधरे, ठीक है, और लक्ष्य रखा गया आपका 2015 तक। सेकंड था आपका अचीव यूनिवर्सल प्राइमरी एजुकेशन, जो प्राथमिक शिक्षा है उसके क्षेत्र में इन्होंने सार्वभौमिकता की बात कही, यानी कि जो लोग हैं, बच्चे हैं, ठीक है, सभी शिक्षित हों, सभी को समान शिक्षा मिल सके, ठीक है, इसके वजह से second target achieve universal primary education रखा गया, ठीक। यहाँ पे सभी बच्चों को, यानी कि जितने भी किसी भी स्तर के बच्चे हों, ठीक है, किसी रूल रेगुलेशन को, ठीक है, मद्देनजर किसी भी बच्चों को एजुकेशन ना मिले ऐसा कुछ नहीं होना चाहिए। सभी रूल रेगुलेशन हटाइए और सभी को एजुकेशन प्रदान करिए, इसके लिए 2015 लक्ष्य रखा गया फाइनल। आगे था promote gender equality and empower women. आगे कहा गया, आगे के लक्ष्य में, तीसरे लक्ष्य में, कि जो महिला हैं, बच्चे हैं, बच्चियां हैं, ठीक है, उनमें समानता को बढ़ाना है, ठीक है। और लिंग असमानता ना, सॉरी असमानता जो बच्चे और बच्चियों की जो है, ठीक है, जिसमें भेदभाव करते हैं, उसमें उसको खत्म किया जाए। सबके लिए समान कहें नौकरी के लिए, पेशे के लिए अवसर दिया जाए, ठीक है, वुमेन एम्पावर हो, ठीक है। तो ये चीज़ें रखी गई। आगे रखा गया कि जो फोर्थ आपका गोल था रिड्यूस चाइल्ड मॉर्टेलिटी, ठीक है, यानी कि बच्चों का जो बाय बर्थ जो होता है स्टार्टिंग के टाइम ड्यूरेशन में जो बच्चे मर जाते हैं आपका तीन या तीन, तीन महीने या छः महीने के अंदर में जो बच्चे मरते हैं पर वन थाउजेंड बच्चे पे ये चेक किया जाएगा, पैरामीटर रखा जाएगा कि बच्चे का जो मृत्यु दर है, ठीक है, उसको कम किया जाए, उसको घटाया जाए। इस पे वर्क करने के लिए कहा गया। आगे आया आपका combat H I V AIDS, malaria and other disease, ठीक है। तो यहाँ पे कहा गया कि सॉरी सिक्स पे हम पहुंच गए, यहाँ पे हमारा एक गोल बच रहा है, इम्प्रूव मैटरनल हेल्थ, ठीक है, इम्प्रूव मैटरनल हेल्थ यानी कि माँ का जो स्वास्थ्य है, ठीक है, उस पर ध्यान रखा जाएगा। माँ जब बच्चे को जन्म देती है, ठीक है, उस समय बहुत सारी माँ की जो होती है मृत्यु भी हो जाती है, तो पर वन लैक्स पे कितनी माँ की मृत्यु होती है, ठीक है, उसके आधार पे इसको कम करने के लिए, ठीक है, काम करना होगा, जिसको बेस रखा जाएगा पर वन लाख के आधार पे, ठीक है। तो यहाँ पे ये चीज़ें आ जाएंगी कि माँ की मृत्यु दर और स्वास्थ्य को यहाँ पे ध्यान पे रखना है, इसको अचीव करना है, इसके अंतर्गत जो टारगेट आएंगे। आगे आपका combat H I V AIDS, malaria and other disease. तो यहाँ पे कहा गया कि जो बीमारियाँ हैं आपके एच I V AIDS हैं, ये सब चीज़ें हैं, ठीक है, इनको ख़त्म करना है, जो अदर डिजीज़ भी हैं इसमें शामिल हैं, इनको ख़त्म करना है, जड़ से हटा देना है। कब तक? 2015 तक ये डेवलप इसमें रखा गया। आगे कहा गया कि इंश्योर इन्वायरमेंटल सस्टेनेबिलिटी, ठीक है, तो इसमें कहा, कहा गया कि पर्यावरण को अच्छे प्रभावी तरीके से उपयोग करें, ठीक है, पर्यावरण के जो रिसोर्सेस हैं उनको इतने अच्छे तरीके से उपयोग करें, उसका उपभोग करें, ताकि पर्यावरण पर क्या हो, निगेटिव इफेक्ट ना पड़े, पॉजिटिव भले ना पड़े लेकिन निगेटिव ना पड़े, जो है वैसे ही रहे, भले उसके लिए आप कुछ कर ना पा रहे हो लेकिन जो आप प्रॉब्लम क्रिएट कर रहे हैं उसको तो आप हटाइए।
ठीक है, इसको करने के लिए यहाँ पे गोल में रखा गया और टारगेट आपका 2015। आगे रखा गया आपका एट गोल, जिसमें था आपका डेवलप ग्लोबल पार्टनरशिप फॉर आपका डेवलपमेंट। तो देखिए सभी गोल को अचीव करना एक लोग का तो है नहीं यहाँ पे। तो इसमें क्या किया गया, इसमें पूरे विश्व के जो कंट्री हैं उसको एक देखिए तो समूह में मिलकर काम करना होगा ताकि इन सभी काम को पूरा किया जा सके। ठीक है, तो ग्लोबल पार्टनरशिप होगा इन सभी गोल्स को अचीव करने के लिए, इस सभी टारगेट और इंडिकेटर्स के थ्रू। तो यहाँ पे आपका मिलेनियम डेवलपमेंट ये गोल हो गया। और देखिए समय हो गया आपका सिक्सटीन, आपका कम से कम फिफ्टीन मिनट आपका समय पहुँच गया। हमें लगता है यहीं पे इस वीडियो को ओवर करते हैं। और आपके एग्जाम में जो बहुत सारी इंपॉर्टेंट चीज़ें जो हैं हम यहाँ पे लिख दिए हैं, यही इंपॉर्टेंट है। जो बातें हुई वो तो आपको ये रिमेंबर करने के लिए रहेंगी कि आपके एग्जाम में अगर कहीं से पूछा जाता है तो आप इन सब बातों को अगर याद करेंगे तो चीज़ें निकल के आपके सामने आती जाएंगी। तो इसका इंपॉर्टेंट डेट याद रखना है कि कब हुआ था इसका, जो मंत्रिमंडलियों, मंत्रिमंडल का जो बैठक हुआ था, ठीक है, न्यू, न्यूयॉर्क में यूनाइटेड नेशन के हेडक्वार्टर में, वो आपके एट सितंबर 2000 को हुआ। और ग्लोबल इन मिलेनियम समिट का नाम रखा गया इसका। मेंबर आपका 119 और प्लस 22 इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन और टारगेट ईयर 2000 2015 एंड आपका गोल आपका 8 गोल 21 टारगेट एंड 60 इंडिकेटर रखे गए एंड आपका यहाँ पे 8 गोल यहाँ पे है, इसको आप याद रखिएगा क्योंकि हो सकता है एग्जाम में कह दिया जाए कि मिलेनियम डेवलपमेंट के टारगेट में कौन सा नहीं है, ऑप्शन दे दिया जाए चार, जिसमें एक ऐसा ऑप्शन रख दिया जाए जो इसमें नहीं रहेंगे, तो ऐसे आपका क्वेश्चन पूछा जाए, या कहा जा सकता है कि चार या पाँच आपके सामने ऑप्शन दे दिए जाएंगे और उसके अंतर्गत ये इंडिकेटर रख दिए, गोल रखे दिए जाएंगे और गोल के साथ कुछ और भी गोल अच्छी रख दिए जाएंगे और पूछा जाएगा कि कौन सा कोड बना दिया जाएगा कि ए बी सी अगर आपका मिलेनियम डेवलपमेंट गोल से जुड़ा रहेगा तो ए बी सी आप लगा देंगे और नहीं तो अगर आप गलत कर देंगे तो इसके अलावा और सारे ऑप्शन भी रख दिए जाएंगे, जिससे कि आप अगर थोड़ा भी भटके तो आप दूसरा कोड लगा देंगे, सही हो जाएगा और वो आपका आपके हिसाब से सही होगा, लेकिन आगे जाके वो गलत हो जाएगा। तो ऐसे क्वेश्चन बनते हैं। चलिए आज की वीडियो में यहीं पे अपनी बातों को समाप्त करते हैं और आगे आने वाली वीडियो में हम आपके साथ डिस्कस करेंगे MDGs पे, यानी कि सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल पे, जो कि आज के ड्यूरेशन में बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि ये चल रहा है, वो अभी तो 2030 तक उसका काम चलेगा। ठीक है, तो चलिए आज के वीडियो में इतना ही। जब तक नेक्स्ट वीडियो नेक्स्ट अपडेट नहीं लाते तब तक के लिए thanks for watching educational channel और आपका दिन बहुत बहुत शुभ हो।